Hello guys, welcome to my channel DB beauty point. I hope आप सब लोग ठीक होंगे। अपना ध्यान रखिए, घर से बाहर जाए तो मास्क पहन कर जाए, घर में रहिए, सेफ रहिए। तो आज की वीडियो बहुत ही मज़े की होने वाली है। शैम्पू तो हम सब यूज़ करते हैं, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि नेचुरल तरीके से शैम्पू कैसे यूज़ करें। और जो remedy मैं आपको बता रही हूँ वो मैं खुद यूज़ करती हूँ और इसका रिज़ल्ट बहुत ही अमेजिंग है। अगर आपको hair fall की प्रॉब्लम हो रही है, आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हो चुके हैं, आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं, आपके बालों की शाइन कहीं खो गई है, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है और ये आपके hair fall को रोकेगा। तो देरी ना करते हुए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें चाहिए एक पतीला। हम गैस ऑन करेंगे और इसको रखेंगे। उसके बाद हम दो ग्लास पानी लेंगे। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं, पर मैं यहाँ दो ग्लास पानी ले रही हूँ। उसके बाद अब हम लेंगे कलौंजी। कलौंजी बालों के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। Hair fall और वाइट हेयर की जो प्रॉब्लम होती है उसको रोकती है। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच कलौंजी यूज़ करेंगे और ये डैंड्रफ की प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाती है। अगर आपको कोई इन्फेक्शन हो गया है या कोई भी प्रॉब्लम है उसको दूर करेगी। अब हम यहाँ ले रहे हैं मेथी दाना। हमें छोटे मेथी दाना चाहिए। मेथी के छोटे दाने में vitamin A, vitamin C, vitamin K, iron, calcium और फॉलिक एसिड जैसे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जो बालों की अच्छी ग्रोथ करते हैं और जो ख़राब बाल हैं उनको ठीक करते हैं। इसे हमें तब तक बॉईल करना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। मेथी दाने में पोटेशियम, प्रोटीन गुण जैसे भरे होते हैं जो बालों को पोषण देते हैं, जिससे हमारे बाल हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। तो अब हमें इसको बॉईल कर लिया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। देखिए मेथी दाना फूल गए हैं। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे रात भर के लिए रख देंगे। इसे आपको रात भर के लिए ढक के रखना है। उसके बाद इसका कलर चेंज हो जाएगा और आपको इसको दबाकर पूरा निकाल लेना है। जो इसका जेल निकलेगा वही आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो इसको हम एक कंटेन में निकाल लेंगे। इसको हम एक कंटेन में निकाल लेंगे। अगर आपके हेयर ऑयली हैं तो आप एप्पल साइड विनेगर यूज़ करें और अगर आपके बाल ड्राई हैं तो विटामिन ई के दो कैप्सूल ऐड करें। तो यहाँ मैं विटामिन ई के दो कैप्सूल ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास विटामिन ऑयल है तो आप उसको भी उस यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम कोई भी हर्बल शैम्पू यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच शैम्पू ऐड कर रही हूँ और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो मिक्स करने के बाद इसको अप्लाई कैसे करना है तो वो भी मैं आपको बताती हूँ। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद देखते हैं हम किसी को लेते हैं शैम्पू के लिए। तो यहाँ पर मैंने अपने फ्रेंड को ले लिया है। तो अब हम इसका शैम्पू कर रहे हैं। तो इसको अच्छे से हमें मस मस के हल्के से मसाज करनी है। तो ये हमारे बालों को एकदम हेल्दी बनाएगा, hair fall की प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाएगा। तो यहाँ पर हम शैम्पू कर रहे हैं। उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश करना है। अब उसके बाद जो हमारा बचा हुआ था उसको भी हम एक कंटेनर में निकाल रहे हैं। उसके बाद इससे हमें फिर से हेयर वॉश करना है और इसको लगा के दो मिनट तक अच्छे से मसाज करनी है। उसके बाद नॉर्मल पानी से हमको हेयर को वॉश कर लेना है। तो देखा कितना इजी था। और अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो आपके बाल बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और शाइनी हो जाएंगे।
सिंपल सा है ये, सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स आपको इजीली मिल जाएंगे। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको hair fall हो रहा है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाला है इसका आपको। और आप इसको ट्राई करिए और कमेंट में बताइए अपना फीडबैक कि आपको कितना फ़ायदा हुआ है। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.